jai guruji. वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि जब भी नया सत्संग वीडियो Guruji Maharaj चैनल पर अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत आ जाए और फिर आप जल्दी से चैनल पर आएँ और महाराज का दिव्य आशीर्वाद ले पाएँ, वो भी सत्संग सुनकर। jai guruji. आज मैं आप सबके साथ जो सत्संग शेयर करूंगा वो हमें व्हाट्सएप के माध्यम से प्राप्त हुआ है। हमें बेहद ही अच्छा लग रहा है कि आप हमें अपनी मैजिकल जर्नी भेज रहे हैं। संगत जी, ऐसे ही अपने प्यारे प्यारे सत्संग हमारे साथ शेयर करते रहें, चाहे आप हमें व्हाट्सएप पर हिंदी में टाइप करके भेजें या फिर नोटबुक में लिखकर या फिर Audio Record करके। हमारी आपसे सिर्फ एक छोटी सी विनती है, जब भी आप अपना नया सत्संग रिकॉर्ड करें तो उसको एक शांत वातावरण में ही रिकॉर्ड करें। संगत जी, आज जो हम सत्संग सुनेंगे वो एक गुरु भक्त आंटी जी का है और आंटी जी अपनी पहचान गुप्त रखना चाहती है, जो हम समझ सकते हैं। चलिए आज का ये सत्संग हम आंटी जी के बोले हुए शब्दों में ही हम सब सुनते हैं। बहुत ही अद्भुत सत्संग शेयर करा है आंटी जी ने। आज आप इस सत्संग को ध्यान से और अंत तक सुने, जिससे महाराज का दिव्य आशीर्वाद आप सभी को मिल सके। आंटी जी ने जैसा सत्संग हमारे साथ शेयर करा है वैसे ही आप सबके साथ इस सत्संग के माध्यम से आज साझा करने जा रहे हैं। इसलिए आप सभी संगत सत्संग के अंत तक बने रहना और सत्संग को बहुत ध्यान से सुनना और सत्संग को बीच में ना छोड़ें, क्योंकि सत्संग सुनने वाले का भी कल्याण होता है और सत्संग करने वाले का भी। और हो सकता है जो आप आज सत्संग सुने उससे आपको भी अपने कई सवालों के जवाब मिल जाएं। चलिए सत्संग शुरू करते हैं। jai guruji.
jai guruji संगत जी, jai guruji सबको। ओम नमः Shivaay, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः Shivaay, गुरुजी सदा सहाय। संगत जी, मैं आज अपना ये शुक्राना सत्संग शेयर करना चाहती हूँ। अभी बहुत टाइम से मैं नहीं शेयर कर पाई और बार बार ये मैसेज आ रहा है गुरुजी का कि कुड़िए तो थोड़ा वक्त निकाल और शुक्राना सत्संग शेयर कर। आज मैं निकाल रही हूँ। सत्संग तो हर दिन होते हैं, हर दिन गुरुजी अपनी प्रेजेंस फील करवाते हैं। अ, अभी कल परसों ही मैं जा रही थी और मैं बच्चों के स्कूल के लिए बहुत ज़्यादा परेशान थी कि मेरे को कौन सा स्कूल लेना है, इतने सारे स्कूल हैं, समझ नहीं आ रहा कि कौन सा ऐसा है जो बच्चों का ध्यान अच्छे से रख पाएगा और बच्चों के लिए अच्छा रहेगा आगे के लिए। और मुझे जाते जाते रास्ते में बहुत सारी बटरफ्लाई दिखाई दी। हर थोड़ी थोड़ी देर में जैसे जैसे हम गाड़ी आगे लेकर जाते रहे बटरफ्लाई दिखती रहीं और कहीं ना कहीं मुझे वहीं से ये इंडिकेशन मिली कि आ, शायद यही वो स्कूल है जहाँ पे आ, मेरे बच्चों का फ्यूचर अच्छा बन सकता है। तो अभी मैं वेट कर रही हूँ, बच्चों का असेसमेंट हो चुका है और मैं वेट कर रही हूँ। और ये भी मैंने गुरुजी पे ही छोड़ दिया है कि अगर वहाँ पे बच्चों का सिलेक्शन होता है तो इसका मतलब वो स्कूल बच्चों के लिए अच्छा है, और अगर नहीं होगा तो भी मैं इसको मानकर चलूँगी कि शायद ये वो स्कूल नहीं है जो मेरे बच्चों की आ, के लिए बहुत अच्छा हो और या उनके फ्यूचर के लिए अच्छा रहेगा।
तो जय गुरुजी, आप हर वक्त अपनी प्रेजेंस फील करवाते हैं और हर वक्त ऐसी फीलिंग आती कि कोई बड़ा बैठा हुआ है, हमें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। मैं नहीं जानती, आजकल हर वक्त मैं बहुत शांत, प्रसन्न, खुश रहती हूँ। पहले मैं पिछले साल की बात करूँ, मैं बहुत टेंशन में थी और बहुत टेंशन लेती थी और उसकी वजह से मेरी सेहत बहुत ख़राब रहने लगी थी। हर वक्त मैं ड्रेन्ड आउट रहती थी, मेरे में एनर्जी नहीं थी कुछ करने की, मेरा कुछ करने का मन ही नहीं करता था। और अगर मैं पिछले साल से और अब मैं कंपेयर करूँ, गुरुजी ने कितनी सारी हमारी प्रॉब्लम्स को अपने आप सेटल कर दिया है। और अगर मैं अपनी हेल्थ की बात करूँ तो मैं अब इतना अच्छा फील कर रही हूँ। दवाई मैं पिछले साल भी नहीं इतनी ले रही थी, थोड़ी बहुत ली मैंने, मगर इस साल मुझे लगता है गुरुजी ने मुझे दवाई की ज़रूरत ही नहीं डाली। मैंने गुरुजी पे ही छोड़ दिया कि अब मैंने कोई दवाई नहीं लेनी, आपने मुझे ठीक करना है तो आप कर दो। और मैं अपने बॉडी पेन को देखूं तो मेरे को हार्डली फील होता है, अब मेरे में वो एनर्जी है काम करने की। तो थैंक यू गुरुजी, शुक्राना आपका बहुत बहुत, क्योंकि सबसे बड़ा जो सबसे बड़ी ब्लेसिंग इस लाइफ में है वो हमारी सेहत है। और अगर सेहत ठीक है तो उसके साथ सब चीज़ें अच्छी लगती हैं। तो सेहत अच्छी होने से मुझे बहुत कुछ अच्छा महसूस होना शुरू हो गया। और कोविड आया था, कोविड के बाद भी जब ओवर हुआ, मेरे बच्चे छोटे थे, हम कोई ऐसी फैमिली हॉलीडे पे नहीं जा पाए और कुछ फाइनेंशियल ट्रबल्स भी थे जिसकी वजह से हम हॉलीडे सोच ही नहीं सकते थे। तो अभी रिसेंटली गुरुजी ने आ, हमारा ट्रिप बनवाया और इतना अच्छा ट्रिप बनवाया। आ, आ, हमने श्रीनगर नहीं सोचा था कभी, कश्मीर नहीं सोचा था, क्योंकि हम जिस टाइम में बड़े हुए हैं उस टाइम टेररिज्म बहुत ज़्यादा था और हमेशा श्रीनगर से जुड़ा हुआ वो टेररिज्म हमें हॉन्ट तो करता ही था। तो अब ऐसा हुआ कि अचानक हमारा श्रीनगर का प्रोग्राम बन गया, हमारा वहाँ एक फ्रेंड निकल आया, उसने हमारे अरेंजमेंट करने में हेल्प करी और पूरी ट्रिप में हमें कोई परेशानी नहीं हुई, फुल सेफ्टी रही और बड़े अच्छे से सब कुछ सब कुछ जैसे गुरुजी ने प्लान करा होता है, सब कुछ ऐसे प्लान होता रहा। एक एक चीज़, हमारा रहना, खाना, आना जाना, cab, visit, everything was so nicely planned. और और सबसे ज़्यादा सुपर अमेजिंग बात ये है कि जो मैं विश्वास नहीं कर सकती, कि अभी हम जुलाई में छः दिन वहाँ पर लगा कर आए हैं और अभी अगस्त में दोबारा से हमारा वहाँ पे छः सात दिन का ट्रिप बन गया है, जिसमें मेरे हस्बैंड के लिए कुछ काम भी है और हम ट्रिप भी एंजॉय कर लेंगे। तो गुरुजी ने इतना ब्लेस कर दिया कि कुड़िए तू टेंशन क्यों ले रही है, तू ट्रिप कह रही है ये ले और एंजॉय कर। तो thank you so much Guruji, शुक्राना आपका इतना ध्यान रखने के लिए। और मेरे बच्चे इतने खुश हुए क्योंकि उन्होंने भी बहुत ही चीज़ें एक्सपीरियंस नहीं करी थी, एरोप्लेन में बैठना, गंडोला राइड लेना, शिकारा, ये सब कुछ इतना इतना अच्छा था और मेरे बच्चों के लिए भी बहुत ज़्यादा इनलाइटनिंग। तो गुरुजी बस मैं आपका तहे दिल से तहे दिल से वो शुक्राना कर रही हूँ कि आपने हमें जैसे ब्लेस करा, आप औरों को भी ज़रूर ब्लेस करें। और आप ब्लेसिंग तो रखते ही हैं, मगर कई बार लोग कनेक्शन फील नहीं कर पाते हैं, जो नहीं कर पा रहे हैं उनको फील करवाएं और उनको भी ब्लेस करें। एक चीज़ मेरे मन में आती थी बार बार क्वेश्चन, बट शायद मैंने किसी से पूछा नहीं और गुरुजी ने खुद आंसर करवाया। हो सकता है ये क्वेश्चन किसी और संगत के मन में भी हो, इसलिए मैं शेयर कर रही हूँ। तो मैंने जो पहला सत्संग कराया था, जिन्होंने मेरे घर करा वो सत्संग, और उन्होंने गुरुजी के बर्तन अलग रखे हुए थे गुरुजी को भोग लगाने के लिए। और और ये भी मुझे बताया था कि इसमें किसी और ने नहीं खाना होता, सिर्फ हम गुरुजी को भोग लगाते हैं। तो उसके बाद से मैं गुरुजी को चाय प्रसाद जो भी हम खाते हैं लंगर, वो सब ऑफ़र करती थी गुरुजी को। हर बार ऑफ़र करने के बाद मेरे मन में क्वेश्चन आता था कि गुरुजी मैं आपके ना अलग से बर्तन लाऊंगी, इसमें तो हम भी खाते हैं ना, तो ये सही नहीं है, बट अच्छा मैं लाऊंगी, मगर किसी वजह से मैं ला नहीं पा रही थी। तो फिर मैं एक सत्संग में गई और वहाँ पे गुरुजी ने इसी बात का आंसर दे दिया। आ, उन्होंने बताया कि एक बार मैं भी ऐसे गुरुजी को अलग से कप और अलग से सब रखती थी, और गुरुजी ने एक दिन मुझे बोला कि तू मैनू मतलब अपने परिवार नाल वक्खरा रखिया होया है, तू मैनू अपना परिवार नहीं मनदी, ते तू मेरे लिए बर्तन क्यों वक्खरे रखे हैं। तो कहते उस दिन से आ, अब हमारे और गुरुजी के बर्तन एक हैं। तो थैंक यू गुरुजी, आपने मेरे मन में ये छोटी सी मुझे शंका थी उसको दूर करा, और तब से मैं बड़ी तब से अब मैंने ये सोचना ही छोड़ दिया कि गुरुजी के बर्तन अलग हमारे अलग, ये हमने इस्तेमाल करा, ये सोचना ही छोड़ दिया। तो अगर आपके मन में भी ये शंका हो तो आ, ये आपको शायद हेल्प करे। आ, बाकी यहीं पर मैं अपने सत्संग को विराम देना चाहती हूँ। शुक्राना मेरे भगवान, शुक्राना मेरे गुरुपा, अनंतम अनंतम शुक्राना। बस अंग संग रहना, हमारे साथ रहना, मेरे परिवार के साथ रहना, अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखना।
ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी, जय गुरुजी संगत जी, जय गुरुजी।
संगत जी, अब हम एक गुरु भक्त आंटी जी का सत्संग सुनेंगे। जय गुरु जी, shukrana guruji.
जय गुरुजी, shukrana guruji. गुरुजी के मंत्र जाप से सत्संग शेयर करना चाहूँगी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। संगत जी, ये मेरा तीसरा शुक्राना सत्संग है। जिस साथ संगत जी ने मेरा शुक्राना सत्संग शेयर किया, गुरु जी ने ब्लेस करे। जो साथ संगत जी मेरा सत्संग बड़े ध्यान से सुन रहे हैं, गुरु जी उन्हें भी ब्लेस करे। संगत जी, यहाँ से मेरे साथ गुरु जी की म्यूजिकल जर्नी की शुरुआत हुई मार्च 2024 से। गुरु जी उस समय मेरी लाइफ में आए जब मैं हर तरफ से टूट चुकी थी, कैसे तैसे अकेले ही अपने आप को संभाल रही थी, पर गुरुजी के आने से सब आसान होना शुरू हो गया। संगत जी, पहले मैं अपने पास्ट लाइफ के बारे में बताती हूँ, जो गुरुजी के आने से पहले की मेरी जो जर्नी है और शादी के बाद की जो मेरी जर्नी है वो बताती हूँ। संगत जी, 16 साल शादी को हो गया, लेकिन ऐसा कोई महीना नहीं गया होगा जिसमें मेरे आंखों में पानी ना हो। संगत जी, ससुराल ससुराल ही होता है, हर किसी को वहाँ प्यार नसीब नहीं होता है। कोई भी घर में आता है रिश्तेदार तो अपमानित करके चले जाते हैं। ऐसा अकेलापन लगता है, बहुत लोग होने के बावजूद भी आ, लगता है कि हम घर में अकेले हैं और हमारा अपना कोई नहीं है। संगत जी, ससुराल की बुराई नहीं करना चाहती हूँ, लेकिन जो सच्चाई है उसको नकार भी नहीं सकती। मैं सोचती थी कि बड़े हैं, कह दिया कोई बात नहीं, कुछ कह दिया तो कोई बात नहीं, और संगत जी बर्दाश्त करते रहे। ये सब चलता रहा। अगर कहूँ तो अभी तक भी चल रहा है तो कोई बड़ी बात नहीं है। और मेरे अंकल के साथ शुरुआत में तो सब सही था, पर धीरे धीरे झगड़े बढ़ते गए। लेकिन 2023 मार्च से रिश्ता इतना ख़राब होता गया और वो शायद ब्लैक मैजिक का असर रहा होगा उस समय से। तो रोज़ के लड़ाई झगड़े, जिन बातों को इग्नोर किया जा सकता उन पर भी झगड़े हो जाते थे। ज़्यादातर लड़ाई लेट नाइट हो जाती थी, बिना बात ही हो जाती थी, अचानक हो जाती, पता ही नहीं चलता कि क्यों हो जाती थी छोटी छोटी बातों पर। और तो और मेरे मायके में इतनी रात को फ़ोन लगाकर मेरे माता पिता से मेरी शिकायत करते, मेरे मम्मी, आंटी, पापा, अंकल से। तो संगत जी, मैं दोनों तरफ से टेंशन में रहने लगी और फाइनेंस इशू तो मेरा चल ही रहा था क्योंकि कोई भी हेल्प अंकल जी की तरफ से मुझे नहीं हो रही थी। मैं पहले ऑनलाइन वर्क करती थी तो उसमें भी थोड़ा बहुत मेरा निकल जाता था, लेकिन वो शायद ब्लैक मैजिक की वजह से मेरे को फ्रॉड हो रहा था और कोई मतलब बिजनेस नहीं चल रहा था। तो मुझे पैसों का इतना इशू हो गया कि इवन that मेरा मोबाइल का रिचार्ज कैसे करूँ, मुझे अगर कुछ भी ख़रीदना हो, शॉपिंग करना हो तो कैसे करूँ, मतलब कहीं से कहीं तक अंकल जी मुझे कुछ भी नहीं दे रहे थे। ऐसा मतलब मेरे को जैसे लावारिस होते ना, ऐसा छोड़ दिया। हर तरफ से मैं हताश हो गई, ना ही मुझे कोई जॉब मिल रहा था और ना ही बस कैसे तैसे लाइफ चल रही थी। धीरे धीरे जब टेरो रीडिंग से और यूनिवर्सल मैसेज से मुझे पता चला कि आ, मुझ पर किसी ने ब्लैक मैजिक किया गया, तो उन्हीं की गाइडेंस से मैं चलती रही, पर प्रॉब्लम ख़त्म नहीं हुई, पर धीरे धीरे ख़त्म होना शुरू हो रही थी, लेकिन एग्जैक्टली ख़त्म नहीं हुई। और मुझे ये एहसास तो हो गया था कि मेरे घर में किसी के द्वारा नेगेटिव एनर्जी आ चुकी है, लेकिन मैं नाम जप, ध्यान ये सब करती रही। कैसे तैसे मेरी जो बॉडी की जो हेल्थ थी वो बहुत डाउन बहुत डाउन हो गई थी। मेरे इतने बाल गिर रहे थे, इवन that मैं अपनी कंघी नहीं कर पा रही थी, तो बालों के जब भी कंघी करती थी तो बालों के गुच्छे के गुच्छे टूट जाते थे। और ना ही बॉडी से मैं काम कर पा रही थी, ना मुझे खाने का मन कर रहा था, ना खाना पा रहा था, और ना ही बॉडी से कोई वर्क, फिजिकल वर्क कर पा रही थी। मतलब बड़ी मुश्किल से घर का काम मैं कर रही थी कैसे तैसे। और वो साल 2023 फाइनली निकल गया और मार्च 2024 में गुरुजी मेरी लाइफ में आए और thank you guruji, shukrana guruji, आप आए। पता नहीं मैं क्या पता आज भी उसी दौर से गुजरती रहती अगर आप ना आते तो। संगत जी, मैंने गुरुजी के मैसेज को देखा, परेशान तो मैं पहले ही थी, लेकिन अचानक यूट्यूब पर गुरुजी के मैसेज मुझे आने लगे तो मुझे समझ नहीं आया कि कौन है। और जब देखो तब ब्लैक मैजिक के बारे में, ब्लैक मैजिक के बारे में, तुम पर ब्लैक मैजिक किया गया है सत्संग सुनो, तुम पर ब्लैक मैजिक किया है सत्संग सुनो, तुम्हारे कर्म कटेंगे। लेकिन मैं इग्नोर करती रही, बहुत दिन तक इग्नोर करती रही।
अब कम से कम आठ दस दिन तक तो मैं इग्नोर ही करती रही, मैंने ध्यान ही नहीं दिया। तो गुरुजी बोलते, पुत्र मेरे सब मैसेज इग्नोर ना करी, तुझ पर बहुत भारी ब्लैक मैजिक किया गया है, सत्संग सुन और ब्लेसिंग ले, मेरी ब्लेसिंग को इग्नोर ना करी। आज सत्संग सुने, सुनने से कष्ट कटेंगे। संगत जी मैंने सत्संग तो सुनना शुरू कर दिया गुरुजी के बहुत कहने पर। देखो संगत जी हम कितने नादान हैं, जब कोई अपने आगे हाथ, हाथ पकड़ने के लिए आ रहा हो ना, तब भी हमें डर ही लगता है कि मतलब हम यकीन नहीं कर पाते। तो मैंने शुरू तो किया सत्संग सुनना, और उसमें जब देखो तेरे अपने में अपने ने ही ब्लैक मैजिक किया है, और अब मुझे समझ नहीं आ रहा है कि मुझ पर ब्लैक मैजिक आखिर कर कौन सकता है। ससुराल वाले होंगे तो क्या इतने बुरे थोड़े ना होंगे जो सब ब्लैक मैजिक करेंगे। और हर रोज़ पहला मैसेज मुझे गुरुजी का आने लगा यूट्यूब पर, सत्संग सुनो, आज जो आंटी सत्संग में उपाय बता रही वो करना, तेरा कष्ट कटेगा। लेकिन संगत जी हम नादान, अच्छी बातों को जल्दी समझ नहीं पाते। इसी दौरान वो नेगेटिव एनर्जी मुझे मेरे घर में किसी कोने में बैठी हुई दिखने लगी। जो रूम में मैं मैं पहले परेशान थी, उसी रूम के कोने में मैंने देखा उसको, तो एक काले रंग के धुएं के जैसे आ, मैंने उसको देखा, लेकिन मैं उससे ऐसे नहीं डर रही थी। और और सुबह सुबह ये सब मुझे तब दिखने लगी जब मैं सुबह सुबह अमृत वेले में नाम जप करती थी, तो उसका शायद असर है या पता नहीं, वो अचानक ही मुझे दिखने लगी। और वो भी लगभग लगभग गुरुजी के आने के बाद से ही दिखने लगी। कुछ दिनों बाद वह नेगेटिव एनर्जी जो संगत जी, वैसे तो मुझे उससे डर नहीं लग रहा था, लेकिन जब मैं अकेली रहती थी और अंधेरा रहता था, लाइट नहीं होती थी, तो फिर मैं उससे डरती थी कि कहीं मेरे पास आना जाए, कहीं मेरे को कुछ करना दे, बस इतना ही डर था। संगत जी गुरुजी ने पहला उपाय बताया और सत्संग के माध्यम से कि अपने घर की सफाई कर, जहाँ जहाँ लाल काले धागे हैं वो बाहर निकाल। संगत जी मैंने सफाई करी, हालांकि मुझसे ज़्यादा हो नहीं रही थी, बॉडी मेरा साथ नहीं दे रहा था, लेकिन धीरे धीरे मैंने सफाई शुरू की। और जहाँ जहाँ मुझे लाल धागे मिले, काले धागे मिले मिले कुछ ऐसा नहीं कि नहीं मिले, और वो निकाले। और फिर भी संगत जी गुरु जी के मैसेज आने लगे कि और भी कहीं लाल धागे हैं, वो, वो फिर मैंने कहा गुरु जी मेरे को तो अब मिल ही नहीं रहा, अब मैं कहाँ ढूंढूँ, मेरी कैपेसिटी भी नहीं है, आप ही मुझे मेरे सामने ला के बता दीजिए ना कि इस जगह है, मैं निकाल दूँगी। और इस तरह से मैं जहाँ तक हो सका मैंने पूरी वो सफाई करी। फिर भी गुरुजी का मैसेज आता रहा कि ब्लैक मैजिक है, तो मैंने कहा अब क्या करूँ। तो ये सत्संग सुना, उसमें आंटी बोलती है कि आप अपने जो दिए हैं जितने भी काले दिए हैं वो निकाले। तो मतलब जितने भी मेरे मैंने देखा अभी काले रंग के दिए मतलब जो काले हो जाते हैं वो कहाँ कहाँ होंगे, और मैंने उनको निकालना शुरू किया और जो जो भी मुझे मिले मैंने निकाले संगत जी। फिर फिर मुझे और मैसेज आने लगे कि अभी भी ब्लैक मैजिक है। तो धीरे धीरे मैंने और सत्संग आंटी का सत्संग सुना और उसमें जो जो भी उपाय बताते गए मैं करती गई। संगत जी कहीं आता है कि कहीं सिंदूर रखी है अलमारी में, अलमारी चेक करो और सिंदूर निकालो। तो मुझे बड़ी मुश्किल से याद ही नहीं आया कि मेरे पास तो ऐसे कोई सिंदूर ही नहीं है कि किसी ने मुझे गिफ्ट में दी हो। फिर बहुत देर तक याद करने के बाद मुझे अचानक याद आया कि हाँ, एक सिंदूर की डिब्बी है, किसी आंटी ने व्रत किया था तो व्रत में वो सुहागन को देते हैं तो वो दिया था। तो ठीक है, मैंने वो जैसे देखा और मैंने उसको बाहर फेंक दिया और मुझे ऐसा हल्कापन लगा, मुझे बहुत तसल्ली हुई कि चलो अभी नेगेटिव एनर्जी अब थोड़ा सा मुझे हल्कापन लगा, लेकिन नेगेटिव एनर्जी अभी भी मेरे घर में ही थी। फिर संगत जी किसी और सत्संग में आया, पुराने दिए वो जो थे वो फेंक दिए। फिर संगत जी मेरा डर ख़त्म होने का तो नाम नहीं ले रहा था, लेकिन इसी दौरान मेरी मम्मी आंटी बोले कि मायके आ जाओ मिलने। तो संगत जी दूसरे दिन गुरुजी का मैसेज आता है कि तुम्हें अभी दो दिन बाहर जाना ठीक नहीं है। संगत जी मैंने कहा अब क्या करूं, क्या जवाब दूं मम्मी आंटी को। संगत जी दूसरे दिन हस्बैंड अंकल ने मना कर दिया कि आज नहीं जाएंगे, तो जय गुरुजी ये भी आपकी बात है। फिर संगत जी मैं सोच ही रही थी कि कैसे तैसे मेरे जाने से पहले ये नेगेटिव एनर्जी घर से निकल जाए, नहीं तो कोई हस्बैंड अंकल अकेले रहेंगे तो उन पर अटैक ना कर दे। संगत जी मार्च का महीना कैसे तैसे गुजर गया और वह नेगेटिव एनर्जी पहले रात को ही घर में दिखती थी, पर बाद में मुझे वह दिन में भी दिखने लगी। लेकिन मुझे अब उससे डर नहीं लग रहा था और मैं उससे बातें करने लगी कि चली जाओ मेरे घर से, नहीं तो धक्के देकर निकाल दूंगी। संगत जी मैंने शायद सपने में उसको धक्के देकर निकाल रही थी, पर वो जाना ही नहीं चाह रही थी। लेकिन शायद डर के मारे वो मेरे रूम से ज़रूर बाहर हो गई थी। फिर संगत जी गुरुजी का मैसेज आता है दूसरे दिन, जो तुम्हारे घर में रूह है वो इतनी आसानी से चली जाएगी क्या? संगत जी तब मुझे पहली बार पता चला कि गुरुजी को कैसे पता चला कि मेरे घर में रूह है। एक्चुअली वो मुझे गुरुजी के मतलब बताने से पहले ही दिखने लग गई थी। तब जाकर संगत जी गुरुजी पर मेरा विश्वास बढ़ने लगा कि अरे गुरुजी अपनी बात को एक दिन पहले मतलब कैसे समझ जाते हैं। आ, हम सोचते हैं इतने में मैसेज आ जाता है। मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ और मुझ मेरा गुरुजी पर बहुत कहने और करने के बाद विश्वास बढ़ने लगा और उनके बताए उपाय मैं करने लगी। संगत जी, इसी दौरान मम्मी आंटी ने बोला, नया मकान लिया है, इस उसका इनॉग्रेशन है तो बीस अप्रैल को आना है। और बोली जल्दी आ जाना। संगत जी, मम्मी आंटी को क्या पता मुझ पर क्या मुसीबत है। मैंने कहा ठीक है आ जाऊंगी। संगत जी, इसी दौरान मेरी कब थर्ड आई ओपन हुई मुझे पता नहीं चला और उसी समय गुरुजी का मैसेज आया, तुम पर मारण क्रिया की जा रही है, कोई तुम पर मारण क्रिया कर रहा है। संगत जी, मैं डर गई और मैंने जैसे ही थर्ड आई पर देखा तो मेरा मेरी एक तस्वीर बनाई हुई है किसी ने और उस पर माला चढ़ी हुई है, पास में कोई तांत्रिक कुछ बोल रहा था। और फिर मुझे आ, समझ फिर मैंने गुरुजी से कहा, गुरुजी ब्लैक मैजिक कर रहा है या करवा रहा है उसको सद्बुद्धि दो। और संगत जी, मैंने टेलीपैथिकली उस तांत्रिक से बात की और धमकी दी, बिना जाने बेकसूर पर तांत्रिक क्रिया करोगे तो तुम तंत्र मंत्र भूल जाओगे। संगत जी, यही हुआ और जो मैं बीमार हो रही थी मैं थोड़ा ठीक हो गई। गुरुजी सभी गुरु गुरुजी से भी मैं अरदास करती रही कि गुरुजी अब आप ही इससे बाहर निकालो। संगत जी, ये सब चलता रहा और वो जो भी मेरे ऊपर ब्लैक मैजिक करवा रहा था वो एक तांत्रिक नहीं कर पाया तो वह दूसरे तांत्रिक के पास गया। दूसरे तांत्रिक ने भी मेरे ऊपर वही तस्वीर चढ़ा दी और मारण क्रिया मेरे ऊपर शुरू कर दी। तब मेरी तबीयत फिर खराब होने लग गई, क्योंकि मेरे साथ ऐसा हो रहा था कि अमावस्या और पूर्णिमा के पाँच दिन पहले और पाँच दिन बाद, मतलब दस दिन में बीमारी रह रही थी। कभी पेट में दर्द हो रहा था, कभी सर में दर्द हो रहा था, कभी पैर में दर्द हो रहा था, समझ ही नहीं आ रहा था मेरे साथ क्या हो रहा था। और लेकिन वह जो दूसरा तांत्रिक था वो ज़्यादा कुछ कर नहीं पाया और वो भी मेरे ऊपर वो मुझे मतलब अपना काम वो पूरा नहीं कर पाया। इसी तरह जो भी करवा रहा था वो अब तांत्रिकों के जाने के बाद वो मौलवी के पास गया और फिर मैंने थर्ड आई पर मौलवी को देखा तो एक मौलवी था। और ये सब बातें संगत जी मेरे को काली माता और शिव जी के मैसेज आते थे ना, तो उसमें ये सब बातें बताई गई थी। तो वही बातें मैं यहाँ पर बता रही हूँ, क्योंकि मुझे शुरू से ही जब से मेरे ब्लैक मैजिक शुरू हुआ मुझे टेरो से ही पता चला कि मुझ पर ब्लैक मैजिक है। और जैसे जैसे वो रास्ता बताते गए मैं करती गई। गुरुजी तो मेरी लाइफ में 2024 में आए, लेकिन मेरे मेरे साथ ब्लैक मैजिक 2023 में ही शुरू हो गया था। तो टेरो से ही मुझे पता चला और मैं उपाय करती रही। और धीरे धीरे मैं बहुत ठीक हुई हूँ, मतलब बहुत, मतलब हंड्रेड परसेंट में से मतलब फिफ्टी परसेंट में थोड़ा थोड़ा टेरो से ठीक हुई थी, पूरी तरह से नहीं हुई थी। तो वो मौलवी ने भी मुझे मेरे ऊपर मतलब मेरे घर पर एक प्रेत को भेजा। तो मैंने मौलवी से बात की कि मैंने कहा प्रेत भेजे, मैंने कहा मेरे घर पे कोई नेगेटिव एनर्जी भेजे, बोले हाँ प्रेत भेजा है। मैंने कहा क्यों, तुम बिना जाने समझे किसी बेकसूर के साथ कुछ भी करोगे? अगर ये तो ठीक है हमें पता चल गया, हमारे साथ दिव्य शक्तियों ने हमें बता दिया, अगर कोई बेचारा नादान मतलब जो ना समझ है और उसको ये चीज़ें नहीं समझ आती तो उसकी तो जान ही चली जाती है, अगर उसको जल्दी किसी का सहारा नहीं मिलता तो। अगर किसी बेकसूर पर, हाँ, फिर मैंने उस मौलवी को थर्ड आई पर ही धमकी दी कि अगर अब तुमने मुझ पर कोई तंत्र मंत्र करने की कोशिश भी करी तो तुम, और अगर किसी बेकसूर को बिना सोचे समझे तुमने तंत्र मंत्र किया तो अल्लाह का कहर पड़ेगा तुम पर। संगत जी, और फिर मुझे टेरो में ही मैसेज आया दूसरे दिन कि मौलवी जो है वो धमकी से डर गया और उसने मना कर दिया जो भी उसके पास तंत्र मंत्र करवाने के लिए गया, और वो जो प्रेत उसने भेजा उसको भी मैंने धमकी दी। तो संगत जी वो दूसरे दिन मेरे घर से तो निकल गया था। फिर संगत जी मुझे गुरुजी का मैसेज आया दूसरे दिन। गुरुजी बोलते हैं कि पुत्र तुझे क्या लगता है तेरे घर में जो प्रेत है तेरा घर छोड़कर चला गया, वो कुंडली मारकर अभी भी तेरे आसपास ही है और तेरे घर की छत के ऊपर चक्कर लगाता है। तो सत तो ये सत्संग सुन और छत पर कुछ है उसे फेंक। संगत जी मैंने पूरी छत को देखा, कुछ नहीं मिला। गार्डन भी देखा, वहाँ पर मेरी दो छतें, एक ऊपर वाली छत है, नीचे वाली छत है जिसमें गार्डन भी है, तो थोड़ा बहुत वहाँ पे भी देखा, कुछ नहीं मिला। तो दूसरे दिन फिर से गुरुजी का मैसेज आया, तुम मेरे इशारों को क्यों नहीं समझती, तुम बहुत भोली हो, तुम्हें मेरे इशारे समझ में ही नहीं आते हैं। तो फिर वो बोले कि यह सत्संग सुन, और जो आंटी सत्संग में मतलब आंटी से मैं साफ साफ कहलवा रहा हूँ, तुम इशारे से नहीं समझ रही हो तो साफ साफ कहलवा रहा हूँ, क्योंकि मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि छत पे आके ढूंढना क्या था, पर मैं गई थी कि कोई ऐसी वैसी चीज़ होगी तो मैं देख लूँगी। फिर संगत जी वो सत्संग में मैंने सुना तो आंटी उसमें बता रही थी कि घर के मेरे आंगन में थी, तो मैं मेरे को मैसेज आया तो मैं घर के आंगन में मैं मैं ढूंढने गई तो मुझे एक हड्डी मिली। तो संगत जी मैंने कहा कि वो सत्संग सुन के फिर मैं छत पे गई वापस से और मैंने गार्डन को ही देखा सीधा। संगत जी आप यकीन नहीं करेंगे, वहाँ पर मैंने थोड़ा सा ही देखा कि मेरे सामने अपने आप हड्डी आ गई और मुझे यकीन ही नहीं हुआ कि दो दिन पहले मैंने उस गार्डन को देखा और आज अचानक हड्डी इसमें किसने रखी होगी। संगत जी मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ और फाइनली वो हड्डी मैंने उठाकर बाहर फेंक दी। संगत जी और ये हड्डी कैसे है ये तो मुझे पता नहीं, लेकिन गुरुजी ने ही आ, मुझे ये रास्ता बताया। तो जय गुरुजी, shukrana guruji. और संगत जी मेरा मन हल्का हुआ और मुझे मैं निश्चिंत हो गई कि अब कोई नेगेटिव एनर्जी नहीं है। संगत जी गुरुजी की मेहर है। संगत जी गुरुजी का एक दिन मैसेज आया, बेटी तेरे कर्म बहुत माड़ा है, बड़ा सत्संग शेयर कर तब कर्म कटेंगे। आज गुरुजी की आज्ञा से मैं ये सत्संग बड़ा हो गया। और जय गुरुजी। संगत जी बात यहाँ पर ख़त्म नहीं हुई, ब्लैक म्यूजिक की और भी सत्संग है जो अगले शुक्राना सत्संग में मैं शेयर कर पाऊंगी। पर संगत जी गुरुजी के आने से मेरा डर खत्म हो गया और इस ब्लैक मैजिक से निकलने का बहुत सही रास्ता जो गुरुजी से मिला मिला है। और बहुत सारे गुरुजी ने मुझे उपाय बताए जो मैं कर नहीं पाई। मेरा जो गुरुजी ने मुझे बताया है कि काली माता को चुनरी चढ़ाना है और, और शीतला माता को चुनरी चढ़ाना है, हनुमान जी को लड्डू का भोग लगाना है, चोला चढ़ाना है। संगत जी मेरे पास तो मेरे बैंक में जीरो बैलेंस है, अंकल जी से मैं पैसे ले नहीं सकती, वो अपनी मर्जी से देते नहीं है। मैंने कहा गुरु जी मैं ये उपाय कैसे करूँ, मेरे पास तो पैसे भी नहीं है और बिना पैसे के तो चुनरी और ये सब कहाँ से आएगी। तो अभी भी मैं ये उपाय नहीं कर पाई, लेकिन जैसे मेरे पास पैसे का इंतज़ाम होगा मैं ये उपाय भी जल्दी कर लूँगी। और जो जो गुरुजी ने जैसे जैसे बताया वो मैं करती गई। संगत जी ये शुक्राना सत्संग में यही ख़त्म करती हूँ, इसको यहीं विराम देती हूँ और अगले शुक्राना सत्संग में ज़रूर जल्दी ही शेयर करूँगी जो अभी भी ब्लैक मैजिक के रिलेटिव हैं और भी बहुत अच्छे हैं। गुरुजी ने मेरी हेल्थ बहुत अच्छी कर दी, मतलब लगभग मैं बहुत ठीक हो गई हूँ, हंड्रेड परसेंट में मतलब नाइन्टी नाइन परसेंट में ठीक हो गई हूँ। एक परसेंट मेरा इसलिए बाकी क्योंकि मेरे पास फाइनेंस नहीं है, इसलिए बाकी मैं लगभग ठीक हो गई गुरुजी के इन उपायों से। और कुछ उपाय मैं कर नहीं पाई, मेरी मजबूरी थी और मैं इन उपायों को भी गुरुजी ने चाहा तो मैं बहुत जल्दी ही कर लूँगी। और बहुत सारी बातें हैं जो मैं आपको अगले सत्संग में शेयर ज़रूर करूँगी।
शुक्राना गुरुजी, जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी।
संगत जी, अब हम एक गुरु भक्त आंटी जी का सत्संग सुनेंगे।
ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, जय गुरु जी संगत जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। आज का मेरा शुक्राना सत्संग तो करना ही बनता था। बहुत दिनों से सोच रही थी गुरु जी के, बहुत बार मैसेज आए थे, पुत्र तो शुक्राना नहीं कर रही है, करना चाहती थी, दो तारीख को भी करना चाहती थी शिवरात्रि वाले दिन। उस दिन मेरा जन्मदिन था, गुरुजी को भी पता है कि उस दिन उनकी बेटी क्यों नहीं कर पाई। उस दिन बहुत पूरा दिन हेक्टिक निकला मेरा, जबकि मेरा जन्मदिन मैंने ऐसे मनाया नहीं था, घर में व्रत था सबका, बट फिर भी थोड़ा सा उस दिन आ, कोई ना कोई आया गया हो गया या कुछ भी समझ लीजिए, जो एक पुरानी संगत है गुरुजी की, वो उस दिन मेरे लिए बर्थडे केक लेकर के आ गई, तो बहुत अच्छा लगा। मैंने जब केक काटा तो गुरुजी को सबसे पहले मैंने मुँह मीठा कराया, मतलब बहुत। और उसके बाद जब ही तुरंत मुझे इतनी अच्छी खुशबू आई, गुरुजी की ब्लेसिंग्स मिली, गुलाब की बहुत बहुत अच्छी खुशबू। तो धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी का, अनंतम शुक्राना गुरु पा के उस दिन आपने मुझे ब्लेस किया। और आज का शुक्राना सत्संग इसलिए मैं बहुत खुशी खुशी बता रही हूँ क्योंकि कल आ, कुछ दिन ऐसा निकला, कल का कुछ अच्छा दिन नहीं था, बहुत नेगेटिविटी थी घर के अंदर और कुछ मतलब नहीं अच्छा लग रहा था, तो मैं कुछ नाराज़ भी हुई कल गुरु पा से, उसके लिए मैं बहुत माफ़ी मांगूंगी। लेकिन फिर भी एक होता है ना कि जब हमने अपने दिल को अपने माता पिता दोनों माना है तो फिर नाराज़ भी होना कई बार बनता है। तो बस थोड़ा सा कल कुछ चिड़चिड़ाहट बहुत ज़्यादा अजीब सा हो रहा था मुझे। तो आज सुबह जब मैंने अपना पूजा करने लगी, अपना रोज़ के रूटीन की तरह ही मैंने गुरुजी को तिलक किया, चंदन तिलक के बाद मैं हमेशा उसके बाद उसी तिलक को अपने माथे पर, अपने गले पर लगा लेती हूँ। बट आज मेरे मन में था, क्योंकि कल से मैं थोड़ी सी परेशान थी, तो मैंने गुरुजी से कहा, मैं कहा क्यों मुझे भी आप अपने होने का एहसास नहीं कराते हैं गुरु पा, आप सबकी सुनते हो, हमेशा साथ रहने के लिए, साथ रहने का हमेशा एहसास कराते हैं, तो मुझे भी तो कभी करा दो। लेकिन फिर उसके बाद मैंने कहा नहीं, आपको तकलीफ़ बहुत होती है, मैंने गलत मांगा आपसे। और फिर उसके बाद मैं अपना मंत्र जाप करने बैठ गई। तब मैंने जोत जब करी तो जोत भी बहुत तेज़ आवाज़ करके आज अजीब तरीके से जोत हो रही थी, पर मुझे नहीं पता था कि ये क्या गुरुपा है या नहीं, ये मैं अभी भी नहीं जानती। बड़ी अजीब सी आवाज़ हो रही थी जोत में। और फिर उसके बाद मैंने अपना पूजा करने के बाद अपना आ, अपने कमरे में आ गई और मैंने आने के बाद अपने फेस पे क्रीम लगाने के लिए शीशे के आगे गई तो देखा मेरे जो गले पर चंदन तिलक लगाया था वो इतना बड़ा ओम बना हुआ था, साक्षात प्रॉपर दिख रहा था। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी कि आज आपने मुझे अपनी ब्लेसिंग्स दी मेरे सिर्फ इतना सा बोलने पर। और कल की मेरी, मतलब आपको भी पता है आपकी बेटी कितनी परेशान थी कल, और आज आपने उसके मन को सुकून देने के लिए अपनी प्रेजेंस मुझे आज दिखाई। और मैंने अपने बेटे से भी कहा कि ये देखो ये क्या बना, क्योंकि मम्मी तो बहुत बड़ा ओम बना, जबकि मैं तिलक बहुत छोटा सा लगाती हूँ अपने गले पे और ओम बहुत बड़ा बना हुआ था, प्रॉपर क्लियर।
दिख रहा था। मैंने अपने अंकल जी को भी दिखाया, अपनी बिटिया को भी मैंने फ़ोटो खींच करके भेजा। मैंने कहा तुम भी दर्शन कर लो, गुरु जी की ब्लेसिंग्स देख लो तुम भी। और बहुत अच्छा लगा आज तो, मतलब सुबह से ही अभी तक ब्लेसिंग्स ही मिल रही हैं गुरु जी की, शुक्राना गुरुपा। और फिर उसके बाद में मुझे डॉक्टर के जाना था और एक्चुअली में मेरी हाथों की स्किन बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही, जिसकी वजह से भी मैं कल बहुत परेशान थी। घर में खाना वगैरह ठीक से नहीं बन पा रहा है। तो आज मैं गुरु से कह रही थी आज आप मेरे साथ चलेंगे और मुझे दवाई दिलाकर लाएंगे, और ऐसी दवाई दिलाकर लाएंगे कि मैं ठीक हो जाऊं बिल्कुल, क्योंकि इस बार के सावन लगने से ही गुरु का शुरू से मैसेज आ रहा है कि इस सावन के बाद मैं तेरे सारे शरीरों के कष्ट दूर कर दूंगा। तो गुरु प्लीज़ प्लीज़ मेरी भी अरदास है ये कि मैं बिल्कुल ठीक हो जाऊं घर में, ताकि खाना ढंग से बन पाए और मैं अपने हाथ से बना करके आपको भोग भी लगा सकूं। मैं उनको भोग भी नहीं लगा पा रही हूँ गुरु जी को। तो हम जब निकले अपने घर से तो उसके बाद आ, संगत जी पूरे रास्ते इतनी सारी बटरफ्लाई, और उस रास्ते से मैं कितनी बार, मतलब मुझे सालों हो गए हैं निकलते हुए, कभी एक बटरफ्लाई नहीं देखी मैंने, लेकिन आज इतनी बटरफ्लाई, इतनी बटरफ्लाई, मतलब मैं गिनती भी नहीं कर सकती। सच में अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुपा मेरे साथ चलने के लिए, मुझे मेडिसिन दिलवा के लाने के लिए। अब बस मेरी यही अरदास है गुरुपा से कि प्लीज़ मेरे हाथों को ठीक कर दो ताकि मैं अच्छा अच्छा खाना बनाकर आपको भोग लगा सकूं। अभी मैं भोग भी नहीं ठीक से लगा पाती हूँ, जो जैसा हो जाता है वैसा ही कर लेती हूँ। बाकी एक मेरा शुक्राना सत्संग और है। आ, कुछ टाइम पहले भी मैं ऐसे ही डॉक्टर के जाना था मुझको अपने अंकल जी के साथ, और हमें बारह बजे निकलना था, बट लेकिन कुछ उनको काम आने की वजह से हमें देर लग रही थी। मैंने कहा कोई बात नहीं, जहाँ जाना जितने बजे का लिखा होता है इंसान उतने ही बजे पहुँचता है। मैं शुरू से यही चीज़ सोचती हूँ। तो हमें दो बज गए घर पे, तो मैंने ऐसे ही अपना फ़ोन खोल लिया और मैं देखा उसमें गुरुजी का मैसेज आया हुआ था कि आज मैं तुझे बटरफ्लाई के रूप में दर्शन दूंगा। तो मैंने कहा ठीक है गुरुजी, हम निकल ही रहे हैं। तो मैं हम लोग रास्ते में जाते टाइम मुझे कहीं कोई दर्शन नहीं हुए गुरुजी के। मुझे लगा कि शायद मैसेज आते हैं, ज़रूरी नहीं होता कि वो आपके लिए ही हो, मैं यही सोचा करती थी। और जब वापसी आने लगे हम लोग तो हमारा एक्सीडेंट होते हुए बचा और बहुत सीवियर एक्सीडेंट होता। और जैसे ही हम उस जगह से बचते हुए निकले हैं, एकदम से हमारे आगे से वाइट कलर की बटरफ्लाई निकल के गई। jai guruji, shukrana guruji हमारा एक्सीडेंट होने से हमें बचाने के लिए। और यकीन मानिए संगत जी, जो मैंने अभी तक नोटिस किया है, मैं उन्हीं रास्तों से हमेशा निकलती हूँ, कभी मुझे बटरफ्लाई नहीं दिखी है, पर वो अचानक आना तो इसका मतलब तो यही है कि हमें गुरुजी ने से हमें कनेक्टिविटी हो गई है। बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी हमें अपने साथ जोड़ने के लिए, अनंतम अनंतम शुक्राना। जितना शुक्राना किया जाए गुरुजी उतना कम है। और शुक्राना संगत अंकल जी का भी, जो हमेशा हम लोगों के सत्संग को शेयर करते हैं, हमें एक दूसरे के साथ में कनेक्ट रखते हैं और हमें एक दूसरे की सत्संग से कई सारे सवालों के जवाब भी मिलते हैं। हम लोगों की परेशानियां जो होती हैं वो दूर भी होती हैं और हम लोग एक दूसरे के साथ में धीरे-धीरे रूह से भी कनेक्ट हो रहे हैं। क्योंकि अगर कोई संग, संगत अपनी सत्संग को बताता है और वो दुखी होता है तो हमारे भी मन में एक दुख आता है और हमें ये होता है कि गुरुजी इनकी अरदास पूरी करें। और कभी ये भी होता है कोई बहुत खुश होता है तो हमें भी लगता है कि हम भी, हमारे साथ भी गुरुजी का ऐसा ही हाथ बना रहे हम पर। तो मैं आप सबका शुक्राना करती हूँ संगत जी, जो आप हमारा सत्संग को शेयर करते हैं। और सब मैं गुरुजी से यही प्रार्थना करूंगी कि गुरुजी हम सबके ऊपर जितनी भी संगत परिवार है आप उनके ऊपर अपना आशीर्वाद बनाए रखें। मैं गुरुजी का मंत्र जाप और अपनी वाणी को यही आराम विराम देना चाहूँगी। सॉरी संगत जी अगर मुझसे कोई भी भूल हो रही है। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी।
संगत जी, अगर आपको आज का सत्संग अच्छा लगा हो तो आप इस सत्संग को और संगत के साथ ज़रूर साझा करें, जिससे वो भी महाराज का दिव्य आशीर्वाद प्राप्त कर सके। जय गुरु जी।